हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए। अगर आप चाहो तो उन सभी वीडियोस को कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। बहुत सारे बड़े-बड़े खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो यहाँ पे कोशिश करेंगे एक ही वीडियो में जितनी इंपॉर्टेंट खबरें हैं वो आप लोगों को पता होनी चाहिए, उससे रिलेटेड बात को कवर कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले नॉर्मल स्टार्ट कर लेते हैं अमेरिकन बाजार से। तो अमेरिकन बाजार की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ यहाँ पे, तो लेटेस्ट क्या परफॉर्मेंस चल रहा है तो हमें देखने को मिल जाएगा, क्योंकि हमारे इधर छुट्टे वहाँ पे मार्केट चालू है। सो फिलहाल तो 100 पॉइंट्स के आसपास की गिरावट आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रही है। ठीक है, हम लोग यही आशा करेंगे प्रीवियस क्लोज के ऊपर ही क्लोजिंग हो जाए। अगर हरा क्लोजिंग हो जाता है तो हमारे मार्केट के लिए भी थोड़ा बहुत यहाँ पे मददगार साबित हो जाता है गैप अप ओपनिंग के लिए, राइट। और भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं, बट डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं वॉलेटिलिटी है बाजार में, तो अनसर्टिनिटी का माहौल बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। Then बात करेंगे IOC, Indian Oil Corporation investment के लिए बिल्कुल भी अच्छा स्टॉक नहीं है ये, राइट। आईओसी की बात करें, जस्ट आपको न्यूज़ यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है श्रीलंका में हम लोग को बहुत सारे क्राइसिस देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं। एंड, uh, उसी से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे IOC Sri Lanka arm to open 50 fuel station to help, जहाँ पे वो आप सभी लोगों को पता है श्रीलंका में जिस तरीके से हम लोग को प्रॉब्लम देखने को मिल रही है उसके लिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो स्नैप, स्नैप की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इनके जो नंबर्स थे बिल्कुल भी इतने कुछ खास देखने को नहीं मिले। एंड वैसे भी ये कंपनी है वो लगातार नीचे जाते हुए देखने को मिली, 87% डाउन है। अमेरिका में है ये कंपनी, इंडिया में नहीं है। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं वहाँ की जो हालत है वो बहुत ही गंभीर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। उसी के साथ साथ नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे H D F C, yes दोस्तों, तो उससे रिलेटेड दो स्टॉक्स यहाँ पे कवर करने। सबसे पहले एच डी एफ सी लाइफ की हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोगों के कमेंट भी आते हैं क्या H D F C life यहाँ पे खत्म हो चुका है स्टॉक, क्या यहाँ पे कंटिन्यू करना चाहिए? तो डेफिनेटली मुझे तो पर्सनली लगता है कि आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। इंश्योरेंस सेक्टर आने वाले समय में आप सभी लोगों को पता है, मैंने वीडियो भी बनाकर बताया था कि सरकार ने यहाँ पे खुद आने वाले 5 साल में इंश्योरेंस सेक्टर को जीडीपी का बहुत बड़ा हिस्सा बनाने से रिलेटेड, इनफैक्ट डबल पार्ट करने से रिलेटेड टारगेट यहाँ पे रखा हुआ है। सो डेफिनेटली HDFC life कोई खराब कंपनी नहीं है, एच डी एफ सी ग्रुप कोई खराब नहीं है। हाँ, कंपैरेटिवली यहाँ पे स्लो चलता है। एंड एच डी एफ सी limited की बात करें तो येस, यहाँ पे जो लोन था दोस्तों वो अभी हम लोग को महंगा होते हुए देखने को मिल रहा है। इसके चलते 25 बेसिस पॉइंट HDFC limited ने भी अपना यहाँ पे जो रेट है वो हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जो कि एक्सपेक्टेड था क्योंकि आरबीआई ने जैसे शुरुआत कर दी है, ये सारी चीज़ें हम लोग को धीमे धीमे बाकी कंपनीज में भी देखने को मिल जाएगी। देन अगर हम लोग बात करेंगे फाइजर, फाइजर कंपनी के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिली, एक एक्विजिशन देखने को मिला है एंड इस एक्विजिशन के चलते जो रिएक्शन है फाइजर कंपनी से रिलेटेड आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। फिलहाल तो पॉजिटिव चल रहा है, वैसे तो कहाँ की बात हो रही है, अमेरिकन बाजार की हो रही है। इंडिया की बात करें तो यस फाइजर कंपनी इंडिया में भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो कल अगर आप चाहो तो फाइजर के ऊपर भी फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो। फाइजर की यहाँ पे बात करें तो डेफिनेटली अमेरिकन बाजार में प्रेशर देखने को मिल रहा है, उसके बावजूद ये हरा चार्ट पैटर्न यहाँ पे दिखा रहा है। सो डेफिनेटली जो हम लोग को एक्विजिशन यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है फाइजर की ओर से, वो पॉजिटिव ही बाजार ने इसको कंसिडर यहाँ पे किया है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे आयशर मोटर, यस दोस्तों आयशर मोटर की बात करें दोस्तों तो एक नया मॉडल हम लोग को लॉन्च होते हुए देखने को मिल चुका है रॉयल इनफील्ड का, राइट। डेढ़ लाख रुपए से उसकी हम लोग को शुरुआत देखने को यहाँ पे मिल रही है। ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना दोस्तों, बहुत ही बच्चों का वाला सवाल भी यहाँ पे पूछ रहा हूँ, फिर भी देखना चाहता हूँ कितने सारे लोग एफर्ट्स करना यहाँ पे चाहेंगे, क्योंकि अगर आप व्यूज़ देखोगे पचास साठ हज़ार व्यूज़ रहेंगे वीडियो से रिलेटेड, चालीस हज़ार पकड़ लीजिए, बट एक परसेंट या फिर पाँच परसेंट के आसपास ही कमेंट यहाँ पे रहते हैं, राइट। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कितने सारे लोग सीरियस स्टडी यहाँ पे करते हैं। सो सवाल ये है दोस्तों कि कौन सा ये नया मॉडल आयशर मोटर ने रॉयल इनफील्ड ने यहाँ पे लॉन्च किया जिसका प्राइसिंग डेढ़ लाख के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रहा है, 350 के आसपास, मतलब 350 से रिलेटेड हम लोग को सारा डेटा यहाँ पे देखने को फिलहाल तो यहाँ पे मिल रहा है। आप जरूर कमेंट सेक्शन में यहाँ पे बता सकते हो आयशर मोटर से रिलेटेड इस पर्टिकुलर मॉडल से रिलेटेड कितना डिमांड यहाँ पे आता है, उसके हिसाब से हम लोग को ये स्टॉक में अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। देन हम लोग बात करेंगे State Bank of India, State Bank of India के नंबर्स, एनपीपी की बात करें तो ऑलरेडी आप लोगों को पता है एनपीए डाउन था, प्रोविजनिंग डाउन था, ये अच्छी बात है। कंपनी का जो प्रॉफिट है वो लगभग सात परसेंट डाउन देखने को मिला एंड ये चीज़ बाजार को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों प्राइवेटाइजेशन, आप सभी लोगों को पता है सरकार यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो कंपनीज है उनको प्राइवेट करने से रिलेटेड ज़्यादा फोकस रख रही है एंड बैंक से रिलेटेड यही खबर बार बार सामने आ रही है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया केवल एक ही बैंक बचेगा, बाकी सारे बैंक्स को प्राइवेट करने से रिलेटेड सरकार प्लान लेकर यहाँ पे चल रहा है। सो डेफिनेटली अगर ऐसा हो जाता है तो एसबीआई के लिए देखा गया तो एक अच्छी बात है क्योंकि एक ही कंपनी बचेगी सरकार के अंडर, तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस हम लोग को ठीक ठाक यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल सकता है। वैसे भी देखा गया तो सरकारी बैंक्स में किसी में दम है नहीं, केवल एक ही है State Bank of India, at least worst में बेस्ट, जो मैं आप लोग को टाइट यहाँ पे ये बताता हूँ कि वर्स्ट में बेस्ट है। ऑब्वियसली एसबीआई आपका कभी भी फर्स्ट चॉइस तो होना नहीं चाहिए, राइट। इससे कई गुना अच्छे अच्छे स्टॉक आप लोगों को बाजार में यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट बात करेंगे भारती एयरटेल। यस दोस्तों, एयरटेल की अगर हम लोग बात करें कंपनी के नंबर्स ईयरली बहुत अच्छे खासे देखने को मिले, क्वार्टरली ओके ओके परफॉर्मेंस है यहाँ पे एंड भारती एयरटेल ने बड़ा ऐलान यहाँ पे कर दिया है। 5G से रिलेटेड तैयार रहना, हम लोग बहुत ही ज़बरदस्त एंड शानदार 5G यहाँ पे नेटवर्क लेकर आने वाले हैं। ये भारती एयरटेल ने फिलहाल तो ऐलान यहाँ पे कर दिया है। तो इस ऐलान को एंड इस कंपनी के जो नंबर्स है इसके प्रति क्या रिएक्शन देखने को मिल जाता है ये इंटरेस्टिंग रहेगा कल देखने से रिलेटेड। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो यस डिक्सन टेक्नोलॉजी, आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे शाओमी से रिलेटेड, मतलब यस कल कल के ही दिन की अगर मैं बात करूँ तो मैंने एक वीडियो भी बनाया था, बहुत सारे लोग कंफ्यूज भी आज पे हो चुके थे, कमेंट सेक्शन में यहाँ पे कमेंट भी आ रहे थे, सर एक साल पहले की बात करें, डेढ़ साल पहले की बात करें, दो साल पहले की बात करें तो डिक्सन टेक्नोलॉजी तो देखा गया तो यहाँ पे इंडिया से रिलेटेड परफॉर्मेंस दे रहा था एंड अभी चाइनीज़ कंपनी की न्यूज़ आती है तो ये स्टॉक गिर क्यों जाता है। तो दोस्तों मैं आपको इसलिए कहता हूँ कि मार्केट में हो तो अपडेट आप लोगों ने रहना चाहिए। एक साल पुरानी बात, दो साल पुरानी बात आप देख रहे हो, इसके बीच में कितना बड़ा गैप है। सो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, बहुत सारी खबरें आती रहती है। इन्होंने शाओमी के साथ पार्टनरशिप भी की है। यस, ये लेटेस्ट खबर हम लोग को देखने को मिली थी, ये खबर भी मैंने कवर की थी। प्लस इसके बाद शाओमी के ऊपर जो रेड भी हम लोग को देखने को मिली थी, शाओमी, ओप्पो, जो भी चाइनीज़ फर्म है उनके ऊपर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की छापेमारी देखने को मिली थी। मेरे प्लेलिस्ट में वो वीडियो आप चाहो तो देख सकते हो, वहाँ पे भी बताया था कि डिक्सन टेक्नोलॉजी को इसका अभी इंपैक्ट जरूर पड़ते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि शाओमी अभी इनके साथ यहाँ पे हम लोग को डील करते करते बिजनेस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्लस इतना ही नहीं, ये भी आप लोगों को मैंने बताया था कि एम आई का जो टीवी है, राइट, पचपन हज़ार टीवीज़ यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड हम लोग को रिपोर्ट के जरिए खबर देखने को मिली थी कि डिक्सन टेक्नोलॉजी ये भी यहाँ पे आगे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे यस, पहली सिचुएशन अलग थी, अभी की सिचुएशन हम लोग को अलग देखने को मिल रहा है। बहुत सारे पार्टनरशिप्स होते हैं, बहुत सारे पार्टनरशिप टूटते हैं, तो ये चीज़ आप लोगों को मतलब अपडेट रहना आना चाहिए दोस्तों, वरना मार्केट ऐसी चीज़ है कि अगर आप एक साल पुरानी चीज़ें देखोगे एंड अभी की चीज़ें देखोगे उसमें ज़मीन आसमान का अंतर आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो डिक्सन टेक्नोलॉजी की अगर हम लोग बात करें, यस, शाओमी से रिलेटेड पार्टनरशिप है। अगर आप चाहो तो एनुअल रिपोर्ट भी चेक कर सकते हो। सिर्फ ऐसा नहीं कि शाओमी के साथ सैमसंग के साथ भी इनका अच्छा खासा पार्टनरशिप देखने को मिल जाता है, और भी अलग-अलग इनके कस्टमर के अंडर हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बट येस, नेक्स्ट टाइम जो हम लोग को चीज़ें देखने को मिली थी शाओमी से, तो इन्होंने और भी अपना जो बिजनेस है उनके साथ यहाँ पे बढ़ाया था। तो कभी भी इस प्रकार की चाइनीज़ वाली कभी भी न्यूज़ यहाँ पे आ जाती है, नेगेटिव न्यूज़, तो डिक्सन को अभी थोड़ा बहुत झटका लगना यहाँ पे शुरू यहाँ पे हो जाता है। सो ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, फेयर केम ऑर्गेनिक्स, यस दोस्तों, ये भी कंपनी मैंने आप लोगों को स्टडी करने के लिए बहुत बार यहाँ पे दी है एंड इस कंपनी के भी नंबर्स पर्सनली मुझे बहुत ही शानदार देखने को यहाँ पे मिले, बहुत ही कमाल के नंबर देखने को यहाँ पे मिले हैं। अभी बाजार को ये नंबर अच्छे लगते हैं कि नहीं ये तो कल ही पता चलेगा। एंड ये भी दोस्तों कंपनी अगर देखा गया तो पाँच साल का डेटा आप चेक कर सकते हो, one forty five percent, one forty five percent के रिटर्न्स अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एनएससी के हिसाब से ट्वेंटी ट्वेंटी आप मतलब दो साल के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो वन फोर्टी फाइव परसेंट का ये डेटा हम लोग को देखने को मिल रहा है, रिटर्न्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं एंड कंपनी के नंबर फिलहाल तो अच्छे देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो रिएक्शन कैसे रहता है ये कल देखना इंटरेस्टिंग फैक्टर रहने वाला है। देन बात करेंगे Amber enterprise, okay okay type का परफॉर्मेंस रहा है यहाँ पे रहा है। लास्ट टाइम के जो नंबर थे वो बहुत ही खराब थे, बट इस हिसाब से अगर हम लोग बात करें कंपनी के इस वक्त के नंबर अच्छे एंड डिसेंट ही देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो देख लेते हैं बाजार का इस नंबर के प्रति भी क्या रवैया यहाँ पे रहता है। नेक्स्ट बात करेंगे I O L C P केमिकल वाली कंपनी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसके भी नंबर हम लोग को ओके ओके परफॉर्मेंस देखने को मिले। हालांकि ये कंपनी हाईली रिस्की स्टॉक है, राइट। अगर आप इसका हिस्ट्री देखोगे तो जब भी ये स्टॉक गिरता है सत्तर अस्सी पचहत्तर परसेंट की बड़ी बड़ी गिरावट यहाँ पे दिखाता है। ये बात आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। एंड नो डाउट यहाँ पे जब तेज़ी भी आती है तो उतनी खतरनाक तेज़ी भी हम लोग को देखने को मिल जाती है। सो ओके टाइप के नंबर रहे तो बाजार को अच्छे लगे कि नहीं ये देखना यहाँ पे कल के दिन के लिए बनता है। सिमिलर वे एम टार टेक्नोलॉजीज, इसके भी नंबर्स अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, नथिंग ग्रेट नथिंग बैड ऐसा हम लोगों को नंबर देखने को मिला है। बिल्कुल ओके टाइप के नंबर से यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं। ऑब्वियसली ये कंपनी मेरे पास भी है तो मैं तो कंटिन्यू करना पसंद करूंगा, यहाँ पे कोई खराब तो नंबर है नहीं। एंड ये फ्यूचर ओरिएंटेड कंपनी है, डिफेंस से रिलेटेड प्लस रिन्यूएबल सेक्टर से रिलेटेड, क्लीन एनर्जी से रिलेटेड अच्छा खासा योगदान ये कंपनी आगे भविष्य में दे सकती है। वैसे इस कंपनी के मैक्सिमम परफॉर्मेंस की बात करें केवल चालीस परसेंट के रिटर्न है। हालांकि बीच में रिटर्न्स बहुत अच्छे थे बट बाद में जैसे बाजार में गिरावट आ गई तो यहाँ पे भी प्रॉफिट बुकिंग देखना शुरू हो गया। एंड ये एक स्मॉल कैप टाइप की कंपनी, ये भी चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो Crypto मार्केट से रिलेटेड, यस Crypto से रिलेटेड एक और न्यूज़ देखने को मिल रही है। सिंगापुर बेस लेंडर जो यहाँ पे था, एक यहाँ पे हम लोग को मतलब विड्रॉवल से रिलेटेड सस्पेंशन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये Crypto करेंसी के बाजार में ये बहुत ज़्यादा हलचल देखने को मिल रही है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे फिक्स रिटर्न्स की बात करते हैं Crypto करेंसी में, बट ये कौन से बेसिस के ऊपर कि Crypto मार्केट अगर अच्छा करेगा तो उसके हिसाब से आप लोगों को रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे। जब Crypto मार्केट खराब करेगा तो बहुत सारे लोगों ने जो जिस प्रकार के फिक्स वादे यहाँ पे किए थे तो लिटरली उनकी धज्जियाँ उड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है एंड इसीलिए पैसा यहाँ पे फंसते हुए देखने को मिल रहा है। सो अगर आप लोग Crypto के साथ डील करते हो तो संभल कर करना चाहिए, या फिर अगर आप करना ही चाहते हो तो मिनिमम अमाउंट के साथ करना चाहिए। बस इतना ही मैं आप लोगों को यहाँ पे कहना चाहूँगा। सो चलिए जाते जाते एक बार यहाँ पे चेक कर लेते हैं अमेरिकन बाजार का यहाँ पे क्या रवैया रहा है, रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो सेवेंटी फाइव के आसपास हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगेन कहना चाहूँगा ये स्थिति बहुत एक्सट्रीमली प्लस जा सकती है, माइनस जा सकती है। सो वीडियो अपलोड होते होते आप लोगों को पता है ये सिचुएशन बदल भी सकती है। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर सकते हैं। demat account अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।